बाहोबा के लोगों से वर्चुल मुखातिब हुए पीम मोदी, यूपी के सीएम योगी आतनात और मंत्रे उने किया उनका भी नदर राजसभा में भाजपास आंसदों की गैर मौजूदगी पर पीम मोदी नजटाइना राजगी मांगी सदस्यों के लिस्ट जोक्यों में नए भारत का उदय उलम्पित में हुए कमाल ने कोविर महमारी की हताशा पर लगाया मरहा सरकार और विपक्ष के बीच टकराव को थोड़ा थामे गाओ बीसी विध्यक पंद्रा विपक्षी दल बिलपास कराने को राजी मिजोरम में भूकम के तेज जटके रिक्टर स्केल पर त्रीवता चार दसमलो चार मां पी गए नमस्कार स्वागत है आपका प्राइम टीवी में और मैं हूँ आपके साथ प्रियाधिवार इश्रुवात करते हैं एक खबरों की पहली खबर फतहपुर से है जहां पर यमुना नदी में आई बार ने तटवर्ती लाके के परसेड़ा और दपसौरा गाउं की मुसीबत को बढ़ा दिया है यहां अब तक करीब 300 परिवार बार से प्रभावित हुए हैं जबकि 100 से अधिक करीबों के कच्चे आशियाने डेह गए हैं ग्रामिडों के घरों के अंदर पानी घुस गया है और किसानों की हजारों विखे फसल बार के पानी में जलमग्ण होकर पूरी तरीके से नश्ट हो गई हैं यमुना में आई बार से चांदपुर के दपसौरा और परसेड़ा गाउं के लोग पूरी तरह से प्रभावित हुए हैं ग्रामिडों को त्यानिक जरूरी सामानों की खरिदारी के लिए नाल से ही आना जाना पड़ रहा है वहीं दूसरी तरफ दपसौरा गाउं में बने विद्याले को बार चौकी का रूप भी दे दिया गया है वहीं अब देखना ये होगा कि प्रिशासन इस मुसीबत से ग्रामिडों की किस तरह से मदद करता है जो बार चल लहीं है यमना और बेदावा की तो यहां पर कई धनों की तो बुली हालात हो चुकी है जिसमें क्रेब सव घर के आसपास जो है वो पाड़ी से भर चुके हैं और कुछ गर तो ऐसे हैं क्रेब दर्जन से उपर होगे ऐसे जो बहुत जादा प्रेशान है और बहुत जादा करीब दी है ना तो उसको निकलने की कहीं पर जगए मिल लही है चारो तरफ पानी वरा हुआ है और घर में अपने च्छत के उपर समान रखकर के लोग उड़ा तीजा जिसे हो पा रहा है उसे उद्रोस्ता करेब अईशाजापुर के चौक थाना च्छेत में पुलस ने 60 कारोबारियों के खिलाफ सक्ट कारवाई की है पुलस ने घर में जुआ खेल रहे 14 60 कारोबारियों को ग्रफदार किया है साथी पुलस ने आरोपियों के पास से 64 000 रुपए 34 तास की गड़ी और 9 गारियों को भी बरामत किया है फिलाल पुलस आरोपियों के खिलाफ कारोबार बे लगातार जुटे हुई है पुलस ने एक महत्पूर्ण सबलता पाई है इन्होंने 14 अभिप्तों की किरफतारी किये जिनके पास से 34 गड़ीया तास की बरामत हुई है और 63,250 बरामत हुए नौबाइक से बरामत हुई है और इनके पास से अन बहुत से सामान बरामत है महंद्र राठाव के घर में जु पुलस ने पुलस लगातार अवैद शराब के खिलाफ अभियान चला रही है और इसी कड़ी में पुलस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है जहां पुलस ने 24 घंटे के अंदर करीब 80 लोगों पर केस दर्श के और 85 कारोबारियों को भी गिरफतार कर लिया है पुलस ने आर लीटर लेहन को भी नश्ट किया है जनपत पुलस द्वारा अवैद शराब की बिक्री पनिसकर्शन करने वाले लोगों के विरुद अभियान जारी है कि कल की करवाई में अभियान में 79 अभियोगों में 85 अभितों को गिरफतार किया गया है और उनके कबजे से 850 लीटर श ऐसोन भदर में शासन के निर्देशन उसार कंपोजिट विद्याले बीचपुर में महला क्लास प्रारम की गई है जिसमें स्कूल के अध्यापकों के साथ साथ प्रेरक साथी भी शामिल हुए हैं अध्यापकों ने अलग-अलग महलों में जाकर बच्चों को एकटा किया औ और सुरक्षा के लिए बच्चों का भविश्य बरबाद ना हो इसलिए सरकार के द्वारा महला क्लास लेने का आदेश दिया गया है जिसके तहट सुभर 9 बज़े से लेकर 11 बज़े तक अलग-अलग महलों में जाकर सभी अध्यापक बच्चों को एकत्रित करकर क्लास ले रहे हैं कि प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम मुख्य अधिती के रूप शामिल हुए हैं जिनका आदिवासियों वा सपा कारेकरताओं ने तीर धनुष देकर जोरदार स्वागत किया है आपको बता दे कि आदिवासी सम्मेलन को संबोधित करते हुए प्रदेश अध्यक्ष नर देना देना नहीं है कि हम हर वर्ष विश्व आधिवासी जीवत मना रहे हैं जिसमें हज्यारों माताएं बहने और हज्यारों आधिवासी भाई लोग यहां पर आएं आधिवासी समाज में लगातार अपने जीवन भर संगर्स करने वाले में काउंपे भी विचारों को यहां पर रख्षा जारा और समाजवादी भी विचार जारा के भी जन पर दुझनों की विचारों खबारामेठी से है जहां पर नंदघर में आवोर्ड रिवाड कारिक्रम का आयोजन किया गया है इस कारिक्रम का आयोजन विधानता की सहयोगी संस्था वुमाना पीपल टूपिल इंडिया की द्वारा किया गया है इस दोरान आंगनवारी कारिकरतियों को अच्छे कार के लिए प्रसस्ति पत्र दे कर सम्मानित भी किया गया है। आपको बता दे कि कारिकर्म में मुख्य अथिति जला पंचयाच सद से प्रतिनिधी सुनीता सिंग मौजूद रहे। और साथी साथ संस्था के तमाम कारिकरता भी मौके पर मौजूद रहे। अबजात सिशू और गर्वती महिलाओं के इस वास्ते के लिए कारे कर रहे ही बेदात्ता की सही होगी संस्था ओमाना पीपिल टुपिल एडिया के द्वारा आज तिलोई ब्लोग में खबर सोन भद्र से है जहां ध्यापकों ने एक पत्रकार की चम कर पिटाई कर दी दरासल पत्रकार ब्रिजिश कुमार सिंग वर्मा ब्लॉक के परशदिय विद्याले में ख़वर की कवरच के लिए गए हुए थे और इस तोरां अध्यापकों ने पत्रकार के साथ गाली गलोज किया साथी पत्रकार के साथ जम कर मार पीट भीटी आपको बता दे की ग्रामीरो द्वारा सूशना मिली थी कि विद्धान सभा में पारशदिय विद्याले का संचालन हो रहा है पर वहां पर किसी भी प्रकार का कुरोना गाइडलाइन का पालत नहीं किया जा रहा है कुरोना की थीसरी लहर आने वाली है और वो खास कर बच्चों के लिए प्रभावशाली है जिसके लिए शासन प्रिशासन दिन रात एक करके विवस्था में लगी हुई है लेकिन वहीं बढ़ ग्राम सभा के अध्यापक शासन के उद्देशों पर पतीला लगाते हुए नजर आ रहे हैं कि मुझे वहां के जो ग्रामीड थे यानि ग्रामसभाबट के कुछ ग्रामीडों के बताया गया कि यहां कुछ बच्चों को बड़ी संख्यार बच्चों को पढ़ाई करवाया जा रहा है और जिसमें सोचल डिस्टेंशिक का कोई पालन नहीं बच्चे मार्स लगाए हैं और नहीं पढ़ाने वाले सिख्षक सिख्षिका मार्स लगाए हुए थे तो सुचना के बाद हम वहां पर कभरिंग करने के लिए गया और उनसे जानने के लिए कि नहीं आखिर ऐसे कैसे पढ़ाई जा वहां गये तो जब हम कभरिंग करने लगे तो उसी दवरान वहां के जो अध्यापिका थी उनके द्वारा और अध्यापकों को बुलाया गया और इसके बाद वो हमसे बत्तर वहीं बलिया में बाड का कहर लगातार जारी है शहर के निशले हिस्से में सैक्डों घर बाड की चपेट में हैं वहीं जिला प्रिशासन लोगों से घरों को खाली करने की अपील कर रहा है एंटी आरफ ने बाड में फसे सैक्डों लोगों के द्वारा रेस्क्यू किया जा रहा है वहीं स्टीम जुनायाद अहमन ने बताया है कि अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है लेकिन कुछ लोग घरों से निकलने के लिए तैयार नहीं हो रहे हैं लाग समझाने की कोशिश लगाता की जा रही है और फिरोजाबाद के टूनला रेल्वे स्टेशन का ट्वीटर हैंडल पर एक वीडियो संग्यान में आया है इस वीडियो के वारल होने के बाद रेल्वे प्रिशासन और जी आर्पी मामले की जार्श में जोटे हुए हैं देखी एक वीडियो जो है रेल्वे स्टेशन टूनला के संदरह में एक संग्यान में आया था रेल्वे के टूटर हैंडल से उसमें एक महिला के द्वारा जो वहां पे CIT हैं भोरसिंग मीना उनके उपर आरोप जो है वो लगाया गये थे इसी संदरह में जो है रेल्वे प्रिशासन के द्वारा भी और जी आर्पी के द्वारा भी अलग-अलग इसकी जांच जो है वो की गई थी इसी जांच के द्वारा निया पाया गया था कि वहां पर तीन अन टीटी हैं एक कुल्दीप, कुमार, दुर्गेश सिंग और डिके दिख्षित इन तीनों के द्वारा एक सुनियोजित सड्यंतर के माध्यम से अपने सड्यंतर में एक महिला को सामिल करते हुए बरतमान भो प्रदर्शन किया है, साथी जमकर नारेबाजी भी की गई है, लोगों का कहना है कि जल्भराव से आए दिन बड़े सड़क हाथ से होते रहते हैं, वहीं बीते दिनों एक यूवक की नाले में गिर कर मौद भी हो गई, दूसी तरफ पेडित परिजनों को सरकार द्वारा नहीं दिया गया है, मलसी दिली प्यादव का ये कहना है कि अगर पंद्रा दिनों के अंदर जल्भराव की समस्या का समधान नहीं हुआ, तो अनिस्चित कालिन धर्ना प्रदर्शन किया जाएगा। सेंटर गवर्मेंट इनको पैसा देती है नहीं को, नहीं है चाई ने औरियंटल को पैसा दिया, औरियंटल ने आई आरवी को सहथ पैसा दिया, ऐसा कुछ है नहीं, तो इनकी जिम्मेदार ये नीचे की सर्विस लैंड ठीक हो, इसलिए टॉल्टक्स लिया जाता है, टॉल सेंटर चल रहे आरोपी को गिरफतार कर लिया है, पता दे कि शातिर आरोपी 16 साल पहले एक यूवा की हत्या करके फरार हो गया था, और बिहार के कटिहार में नाम बदल कर रहने लगा था, और मुरादबाद पुलिस को इस अपराधी की काफी समय से तलाश थी, अब जाकर पुलिस को इस मामले में बड़ी सफलता हाथ लगी है, और 16 साल से फरार आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है, हाला कि पुलिस लगातार इस पूरे मामले में आगी की कारवाई में जोटे हुई है, सराने करारे करते हुए इसकी जानकारी करी और इस फरार अभ्यूक को इशाजापुर के मीरानपूर कट्रा छेतर से गुजरने वाली शारदा नहर में लगभग दो महीने से पानी नहीं आने से किसान काफी जादा परेशान है, नहर की किराने की अधिकांश जमीन सिचाई क के लिए नहर के पानी पर ही आश्रित हैं, पानी नहर में नहीं आने से फसले सूखने लगी है, वहीं परेशान किसानों ने सिचाई विभाग और डीम तक को सूछना दी और गुहार लगाते हुए नहर में पानी छुड़वाने की मांग की है, किसानों का ये कहना है कि समय थान की खड़ी फसल सूखने की कगार पर है साथी बाजरा तिली उर्द आदिक फसलों के लिए पानी की जरूरत पढ़ने लगी है किसान महेंगे डीजल से फसलों में पानी लगाने को अब मजपूर हो रहे हैं पता दे कि नाराज किसानों ने धर्ना प्रदर्शन करके संबन अधिकारियों को ग्यापन भी सौख पा लेकिन उसके बावजूद भी नहर में पानी तक नहीं छोड़ा गया है अधिकारी ते बिदाइक जीजें भी बात की है उन्होंने मेरा लोगों की कोई फिलार के इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी